फ्रेंड्स, आज मैं idli बनाई हूँ। मेरी फ्रेंड्स हमेशा कहती है कि आपकी idli बहुत सॉफ्ट स्पंज बनती है, प्लीज़ वीडियो शेयर करो। वीक में दो से तीन बार हमारे यहाँ idli बन जाती थी, पर मैं आज तक इसकी recipe लेके नहीं आई थी। तो मैं इस idli में ना आज दो ऐसी चीज़ें डालती हूँ जिससे मेरी idli बहुत सॉफ्ट स्पंजी बनती है।
Hello friends, welcome back to my channel Priya की रसोई। तो चलिए हम हमारी recipe स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स, idli बनाने के लिए मैं यहाँ पे ली हूँ इस मेजरिंग कप से तीन कप राइस। मैं यहाँ पे idli राइस यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पे सोना मंसूरी राइस भी यूज़ कर सकते हो, ये छोटी वाली idli राइस होती है। और यहाँ पे एक कप उड़द की दाल डाल रही हूँ, हाफ चम्मच मेथी का दाना डाल दूँगी। और साथ में ना इसे सोक करने के लिए अच्छे से वॉश करके छः से सात घंटा सोक कर दीजिए या आप ओवरनाइट सोक कर दीजिए। तो मैंने इसे अच्छे से तीन से चार बार वॉश कर लिया है और अब पानी डाल के ना इसे ओवरनाइट सोक करने के लिए रख दूँगी और सुबह मैं इसे ग्राइंड करूँगी। तो चलिए अब इसे पानी डाल दिया है, इसे हम ढक देते हैं और सात घंटे बाद एक बार राइस को अच्छे से हम फिर से वॉश कर लेंगे। राइस हमारा अच्छे से फूल गया है और अब हम इसे ग्राइंड करेंगे। अब ये रही वो दो चीज़ जो मैं इस idli में डालती हूँ। हाफ कप से थोड़ा कम पोहा और मुरमुरा। इस डालने से ना idli बिल्कुल वाइट भी बनती है और बिल्कुल स्पंजी और सॉफ्ट बनती है। तो चलिए फटाफट अच्छे से वॉश करके हम ग्राइंड कर लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे नीट सॉरी ग्राइंड कर लेंगे। तो एक बार मैंने ग्राइंड कर लिया, फिर से ये जो पोहा था और मुरमुरा यहाँ पे डाल दी हूँ। ज़्यादा नहीं डालना होता है, पोहा हाफ कप और मुरमुरा दो चम्मच के हाफ कप से भी थोड़ा कम डालिए। और सारे idli के बैटर को मैंने यहाँ पे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है। अब इसे अच्छे से मिक्स करके फर्मेंटेशन के लिए छोड़ दूँगी। इसको अच्छे से कम से कम चार से पाँच घंटे, अगर आपके इधर धूप है ना तो दो से तीन घंटे में भी हो जाएगा, नहीं तो छः से सात घंटे धूप नहीं है तो इसको कर लीजिए। और देख लीजिए अच्छे से इसमें बुलबुले आ गए थे। अब मैं यहाँ पे नमक डाल के मिक्स कर लूँगी और idli के जो स्टैंड है ना इसमें oil से ग्रेस कर लूँगी और सारे idli का बैटर इसमें डाल दूँगी। मुरमुरा और पोहा डालने से idli बहुत ही सॉफ्ट बनती है, तो एक बार आप ज़रूर ट्राई करना और आपकी कैसी बनती है idli मुझे कमेंट करके बताना। और मैं इसे पंद्रह मिनट के लिए यहाँ पे स्टीम कर लूँगी। पंद्रह मिनट बाद चेकूँगी हमारी idli बन के रेडी है और मैं अब इसे निकाल लूँगी। एक्चुअली बहुत गर्म था तो थोड़ी देर के लिए इसे ठंडा हो जाने दूँगी और इसे मैं अपने बेटे के लंच के लिए बनाई हूँ। लंच के लिए भी बहुत ही ईजी recipe है और इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ठंडा हो गया है थोड़ी देर और आपको दिखाती हूँ। इसके साथ मैंने बनाए थे सांभर, जो idli सांभर और नारियल की चटनी जो बहुत ही मतलब बेस्ट कॉम्बो होता है breakfast के लिए और southindian के लिए तो जानी होती है idli. तो चलिए अब हमारा breakfast रेडी है। आपको recipe अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू recipe.